सभी साथियों को मेरा नमस्कार। I hope आप सभी लोग बेहतरीन होंगे। आज हम इस वीडियो में सप्लीमेंट्री रीडर में जो आपका फर्स्ट चैप्टर है the Third Level, इसके सभी शॉर्ट एवं लॉन्ग क्वेश्चंस का मैं आपको इस वीडियो में सॉल्यूशन प्रोवाइड कराने जा रहा हूं। इससे पहले मैं आपको आपका प्रोज का first chapter the last lesson और पोइट्री से आपकी first poem my mother at 66 को पूरी तरह से कवर करा चुका हूं। साथियों, केवल 30 दिन तक मेरे साथ जुड़े रहें, मैं आपको पूरी प्रिपरेशन करा कर देने वाला हूं। तो साथियों, आपका इसमें पहला क्वेश्चन है, what was the Third Level, तीसरा तल क्या था, वेयर वॉज इट सिचुएटेड, और यह कहाँ स्थित था। एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ये देख सकते हैं आप। तो आप इसका आंसर लिखेंगे, the Third Level refers to the subway of the Grand Central Station, यानी कि जो तीसरा तल है वह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के भूमिगत मार्ग को संदर्भित करता है। That takes the passengers to Galesburg Illinois, और यह जो मार्ग है यह यात्रियों को गैलिसबर्ग इलिनॉइस ले जाता है। It was a medium of escape for Charley from insecurity, fear, war, worry, etc. और यह जो तीसरा तल है यह Charley के लिए असुरक्षा, भय, युद्ध, चिंता आदि से बचने का एक माध्यम है। तो आपने पहले क्वेश्चन का आंसर लिखा, इसमें दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा है कि यह कहाँ स्थित था, तो आप लिखेंगे the Third Level was situated at Grand Central Station in New York, यानी कि तीसरा तल न्यूयॉर्क में ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर स्थित था। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट लें प्यारे साथियों, और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, who was psychiatrist, मनोचिकित्सक कौन था, what did he tell about the Third Level, और उसने तीसरे तल के बारे में क्या बताया। 2022 डबल ई क्वेश्चन पेपर में इसे पूछा है। तो आप आंसर लिखेंगे, the psychiatrist was the friend of Charley, यानी कि मनोचिकित्सक Charley का मित्र था।
His name was Sam Weiner, उसका नाम सैम विनर था। अब इसमें दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा है कि उसने तीसरे तल के बारे में क्या कहा। तो सबसे पहले आप इसी से आंसर बनाएं। सब्जेक्ट लिखें आप, ही डिड हटेगा तो टेल का सेकंड फॉर्म आप लिख देंगे टोल्ड। अब पूरे क्वेश्चन में से ही आप आधा बना देंगे। He told about the third level, यानी कि उसने तीसरे तल के बारे में बताया। अब व्हाट से क्वेश्चन पूछा है तो आप दैट से जोड़ देंगे दैट कि it was a waking dream wish fulfilment, कि यह दिन में देखे जाने वाले स्वप्न की इच्छा के पूरे होने जैसा है। आप चाहें तो साथियों स्क्रीनशॉट लें और यह बनाने की कोशिश आपको करनी है, क्योंकि आधा आंसर आपको क्वेश्चन में से ही मिल जाएगा। तो मैं आपको समझाता रहूँगा जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाए। अगला क्वेश्चन है, what about his grandfather did Charley tell to his friend, यानी Charley ने अपने मित्र को अपने दादा के बारे में क्या बताया। तो इसमें सब्जेक्ट कौन है आप देखेंगे, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में जो है वह सब्जेक्ट है। तो आपका सब्जेक्ट है Charley. तो सबसे पहले लिखिए Charley. अब यहाँ से फिर डिड हटेगा तो आप टेल का सेकंड फॉर्म लिख देंगे टोल्ड, आगे लिख देंगे। अब टोल्ड के साथ टू लगाने की आवश्यकता नहीं है, तो Charley टोल्ड his friend, और यहाँ से ले लीजिए जो बचा है आपका अबाउट his grandfather. Charlie ने अपने दादाजी के बारे में अपने मित्र को बताया। अब यहाँ व्हाट से पूछा है तो कनेक्टिंग वर्ड आप लगा देंगे दैट, कि क्या बताया था, ही डिड नॉट नीड, कि उन्हें आवश्यकता नहीं है, टू एस्केप, बचने की, फ्रॉम रियलिटी, वास्तविकता से, कि उनके दादाजी को वास्तविकता से बचने की कोई आवश्यकता नहीं है। बिकॉज, क्योंकि, थिंग्स वर प्रेटी नाइस, यानी कि चीज़ें काफ़ी अच्छी थीं, एंड पीसफुल, और शांतिपूर्ण थीं, इन हिज डेज, यानी कि उनके समय में। एंड ही हैड स्टार्टेड, और उन्होंने ही शुरू किया था, हिज स्टाम्प कलेक्शन, यानी कि Charley का टिकट संग्रह। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। बिल्कुल मैंने कोशिश की है कि आसान रहे आपके लिए जो आंसर हैं। अगला क्वेश्चन है, how did Charley enter in the third level, Charley ने तीसरे तल में प्रवेश कैसे किया। तो यहाँ आप आंसर लिखेंगे, Charley ducked into an arched doorway, Charley ने एक अर्धचक्राकार दरवाजे में प्रवेश किया। दैट हेडेड द सबवे, जो आगे उपमार्ग या भूमिगत मार्ग की ओर आगे जाता था। देन ही गॉट लॉस्ट, तभी Charley वहाँ खो गया। Still he continued to walk down, लेकिन फिर भी उसने नीचे चलते रहना जारी रखा। The tunnel turned sharp left, और जो सुरंग थी वह तेजी से बाईं ओर मुड़ी। And then taking the short flight of stairs, और तभी आ, सीढ़ियों की एक छोटी सी उड़ान लेते हुए। अब आप यहाँ से हाउ को हटा देंगे, दस से जोड़ेंगे दस, उसके बाद Charlie आप लिख चुके हैं तो यहाँ प्रोनाउन लिख देंगे उसके लिए ही, और क्वेश्चन से पूरा बना दें, यहाँ डेड हट रहा है तो एंटर का सेकंड फॉर्म लिख देंगे entered. Thus he entered in the third level at the Grand Central Station, यानी इस प्रकार से उसने ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे तल में प्रवेश किया। I hope अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, why did Charley think, Charlie क्यों सोचा that Grand Central was growing like a tree, कि जो ग्रैंड सेंट्रल है एक पेड़ की तरह क्यों बढ़ रहा था। Pushing out new corridors and staircases like roots, और जो नई गलियारों और सीढ़ियों को जड़ों की तरह आगे बढ़ा रहा है या बढ़ाते हुए। तो साथियों सबसे पहले आप वाई हटाएँगे और डेड हटाएँगे। Charlie आपका सब्जेक्ट है तो लिखिए Charlie, डेड हटेगा तो थिंक का सेकंड फॉर्म आप लिख देंगे थॉट। पूरा आप क्वेश्चन लिख दीजिए। Charlie थॉट, Charlie ने सोचा that Grand Central Station was growing like a tree, कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वह एक पेड़ की तरह बढ़ रहा था। Pushing out new corridors and staircases like roots, और वह नए गलियारों और सीढ़ियों को जड़ों की भांति बाहर निकाल रहा था। अब भाई से क्वेश्चन पूछा है तो आपको because से जोड़ना होगा। Because क्योंकि he had been in and out of Grand Central Station hundreds of times, क्योंकि वह सैकड़ों बार जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है उसके अंदर और बाहर हुआ था। I hope अच्छे से ये भी आपको क्लियर हुआ होगा। आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है, what did Charley find when he entered the third level. Charlie ने जब तीसरे तल पर प्रवेश किया तो क्या पाया। तो साथियों मैंने बताया है जब भी आपको क्वेश्चन में व्हेन से सेंटेंस को रिलेट किया जाए तो सबसे पहले आपको व्हेन वाले क्लॉज को ही सबसे पहले लिखना है। बशर्ते ये ध्यान रखना है कि उसमें नाउन को आपको पहले लिखना होगा। तो ये Charlie के लिए ही, ही आया है तो ही की जगह पर आप Charlie लिख दें। तो यहीं से बनाएँगे, when Charley entered the third level, जब Charlie ने तीसरे तल पर प्रवेश किया। अब यहाँ से what did आपका हट जाएगा। अब Charlie आप लिख चुके हैं तो यहाँ आप Charlie के लिए लिख देंगे ही। अब फाइंड का सेकंड फॉर्म आपको लिखना होगा फाउंड। तो ही फाउंड, उसने पाया that the rooms were smaller, जो कमरे थे वो अधिक छोटे थे, and there were fewer ticket windows, और वहाँ बहुत ही कम टिकट खिड़कियाँ थीं, एंड ट्रेन गेट्स, और बहुत ही कम ट्रेन गेट्स थे।
The information booth was made of wood and old looking like, और जो सूचना केंद्र था वह लकड़ी का बना हुआ था और पुराना दिखता था। द लाइट्स वर डिम, यानी कि जो बत्तियां थीं वह धुंधली थीं। And the people dressed like 1890 something, और लोग 1890 के कपड़ों को पहने हुए थे। आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट लीजिए और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका सेवन ये है, पहले इसे देखिए आप। What did Charley do to make sure that he was on the third level, यानी कि Charlie ने आश्वस्त होने के लिए क्या किया कि वह तीसरे तल पर था। तो आप यहीं से इन्फिनेटिव से पहले आंसर लिखेंगे। टू मेक श्योर, यानी कि आश्वस्त होने के लिए, दैट कि Charley was on the third level, कि Charlie तीसरे तल पर था। He went to the news boy, वह अखबार वाले लड़के के पास गया। And glanced at the stack of newspaper, और उसने जो अखबारों का ढेर था उस पर दृ-, दृष्टि डाली। इट वॉज द वर्ल्ड, यह द वर्ल्ड नाम का न्यूज़पेपर था, प्रिंटेड ऑन जून 11 1894, और इस पर जो डेट थी वह थी 11 जून अठारह सौ चौरानवे। एट्थ क्वेश्चन है आपका, what information about Galesburg Illinois is given in the text, यानी कि जो गैलिसबर्ग इलिनॉइस है इसके बारे में जो आपका टेक्स्ट है, जो बुक है, उसमें क्या बताया गया है। तो आप आंसर लिखेंगे, Galesburg Illinois is a wonderful town with old frame houses, huge lawns and tremendous trees, यानी कि गैलिसबर्ग इलिनॉइस पुराने ढांचे वाले घरों वाला, विशाल मैदानों वाला और विशाल वृक्षों वाला एक आश्चर्यजनक नगर है। हुज ब्रांचेज, यानी जिन वृक्षों की शाखाएं मीट ओवरहेड, सिर के ऊपर मिलती हैं या सिर से टकराती हैं, एंड रूफ द स्ट्रीट्स, और सड़क के, सड़कों के ऊपर छत बनाती हैं। अकॉर्डिंग टू द लेसन, यानी अध्याय के अनुसार, it is a peaceful world, यह बहुत ही शांतिमय संसार था। आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट लें साथियों और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। ये देख सकते हैं इसका हिंदी ये रहा, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चंस का जो आंसर है उनका हिंदी है, ये क्वेश्चन नंबर 8 है और ये, आ, जो आंसर नंबर 9 था, नहीं सॉरी 7, ये 7 है और ये 8 है। क्वेश्चन नंबर 9 ये रहा। What happened with Charley at the ticket window, यानी कि टिकट की खिड़की पर Charlie के साथ क्या हुआ। तो आप आंसर लिखेंगे, Charley wanted to buy two tickets at the ticket window of the Third Level. यानी कि Charlie तीसरे तल के लिए टिकट खिड़की से दो टिकटें खरीदना चाहता था। It was the world of the year 1894। और जो तीसरा तल था वहाँ ये बताता है कि यह अठारह सौ चौरानवे का, चौरानवे के वर्ष का संसार था। It was the world of the year 1894, यानी कि यह अठारह सौ चौरानवे जो वर्ष थी उसका संसार था। He took out the money of the modern time. और Charlie ने आधुनिक समय की जो, अ, रुपए थे या जो करेंसी थी या जो धन था उसे बाहर निकाला। The clerk took it to be cheating. और जो क्लर्क था, जो बाबू था, उसने इसे धोखा समझा। And threatened him to send jail. और Charlie को जेल जाने के लिए धमकाने लगा या उसने धमकी दी। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। अगला क्वेश्चन है आपका, did Charley find the corridor at Grand Central Station again, why और why not? क्या Charlie को ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर गलियारा पुनः मिला, क्यों अथवा क्यों नहीं? तो साथियों जब भी आपको हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन पूछा जाए तो आंसर आपको यस या नो में देना होता है। तो आप यहाँ आंसर लिखेंगे नहीं मिला था, नो नहीं। उसके बाद ये सेंटेंस आपको निगेटिव बनाना होगा। तो लिखिए Charley did not find the corridor at Grand Central Station again. यहाँ आपने क्वेश्चन से ही सेट कर दिया है साथियों। उसके बाद भाई से आपको रीज़न बताना है तो आप लिखेंगे यहाँ because, क्योंकि it was only his imagination, क्योंकि यह केवल उसकी एक इमेजिन थी यानी कि कल्पना थी। And it was a medium for Charley to escape from insecurity, fear, war and worry E T C. यानी कि जो तीसरा तल था वह Charlie के लिए असुरक्षा, भय, युद्ध और चिंता आदि से बचने का एक माध्यम था या जरिया था। The place did not really exist. और जो स्थान था वह वास्तव में अस्तित्व में नहीं था। I hope ये भी आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, why could Charley never find the Third Level? यानी कि Charlie तीसरे तल को पुनः क्यों ना पा सक-, पा सका। तो वही आंसर है बिल्कुल से। तो यहाँ से आप सब्जेक्ट लिखिए Charlie, could आ जाएगा आपका could never again find the Third Level. इतना आपने क्वेश्चन से ही सेट किया। भाई आ जाए तो आप यहाँ लिखिए because, because और जो पीछे आपने लिखा है it was only imagine, imagination of Charley, क्योंकि यह एकमात्र Charlie की कल्पना थी। And it was not present there physically, लेकिन यह वहाँ फिजिकली रूप से अस्तित्व में नहीं था।
We can say, और हम लोग कह सकते हैं, सो लगा लेना, सो वी कैन से, इसीलिए हम लोग कह सकते हैं that the Third Level was a medium of escape for Charley from insecurity, fear, war and worry E T C. इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि यह Charley के लिए असुरक्षा, भय, युद्ध और चिंता आदि से बचने का एक माध्यम था। 2023 जेड बी क्वेश्चन पेपर में इसे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, who was Sam Weiner? Sam Weiner कौन था? Where was he disappeared and why? वह कहाँ गायब हो गया था और क्यों? तो आप आंसर लिखेंगे, Sam Weiner was a psychiatrist friend of Charley. Sam Weiner Charley का एक मनोचिकित्सक मित्र था। He was disappeared at the Third Level of the Grand Central Station. वह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे तल पर गायब हो गया था। बिकॉज, क्योंकि ही आल्सो सर्चड इट, क्योंकि उसने भी इसे खोज लिया था। And wanted to escape from reality, और वह वास्तविकता से बचना चाहता था। And he like to hear about Galesburg, और उसे गैलिसबर्ग के बारे में सुनना पसंद था। आप चाहें तो थोड़ा सा और इसमें ऐड कर सकते हैं। सो वी कैन से, इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि सैम वॉज अ विक्टिम, यानी कि Sam was also a victim like Charley. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, व्हाट वाज स्टाम्प कलेक्शन, यानी कि स्टाम्प कलेक्शन क्या था? How was it related to Charley, और यह Charley से कैसे संबंधित था? तो आइए इसका आंसर हम देखते हैं। अकॉर्डिंग टू द ऑथर, यानी कि लेखक के अनुसार, stamp collecting is a temporary refuge from reality, यानी लेखक के अनुसार स्टाम्प कलेक्टिंग वास्तविकता से बचने का एक अस्थायी कारण है। It is a medium for Charley to escape from worldly worries, यानी कि यह Charley के लिए जो सांसारिक चिंताएँ हैं उनसे बचने का एक माध्यम है। अब इसमें पूछा था कि यह कैसे Charley से संबंधित था, तो आप लिखेंगे it was related to Charley, यह Charley से संबंधित था, बिकॉज, क्योंकि he also wanted to escape from reality, क्योंकि वह वास्तविकता से बचना चाहता था। आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ही नहीं, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आप इसे कह सकते हैं। What did Sam write in his letter to Charley? Sam ने अपने पत्र में Charley को क्या लिखा? देख सकते हैं 2022 में 3 सेट में और 2023 में एक सेट में ये पूछा गया है। तो आप लिखेंगे इन हिज लेटर, अपने पत्र में, Sam had informed Charley, Sam ने Charley को सूचित किया था दैट कि He was living on the third level, कि वह तीसरे तल पर रह रहा था। ही आस्क्ड Charley, उसने Charley से कहा, एंड his wife, और उसकी पत्नी से कहा, to keep looking for the third level, कि वे लोग तीसरे तल की तलाश करते रहें, अनटिल दे फाइंड it, जब तक वे लोग इसे पा ना लें। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, why did Sam buy old currency of 800 dollars? Sam ने 800 डॉलर की पुरानी करेंसी को क्यों खरीदा? What did he do with it, और उसने इसके साथ क्या किया? तो आप आंसर लिखेंगे, यहीं से बनाइए पहले, Sam bought old currency of 800 dollars. अब वहीं से क्वेश्चन पूछा था तो बिकॉज से जोड़ दीजिए, because he wanted to settle in Galesburg Illinois, क्योंकि वह गैलिसबर्ग इलिनॉइस में सेटल होना चाहता था। It was the world of the year 1894, यानी कि यह वर्ष अठारह सौ चौरानवे का संसार था। So he could not work as a psychiatrist, इसीलिए वह एक मनोचिकित्सक के रूप में कार्य नहीं कर सकता था, क्योंकि आधुनिक संसार में तो वह Charley का क्या था, मनोचिकित्सक मित्र था। बिकॉज क्योंकि people were free from worry in those days, क्योंकि उन दिनों लोग चिंता से मुक्त थे। अब ये उसमें पूछा है ना कि वह इससे क्या करेगा, क्या किया, तो आप लिखेंगे ही वांटेड टू सेट अप, वह स्थापित करना चाहता था, हे यानी कि भूसे का कारा-, कारोबार, फीड अनाज का कारोबार, फीड एंड ग्रेन यानी कि अनाज ही कह सकते हैं, बिजनेस यानी व्यापार, विद द मनी उस धन के साथ, यानी वह उस धन के साथ भूसे, फीड और ग्रेन का व्यापार स्थापित करना चाहता था। 2022 आर डब्ल्यू क्वेश्चन पेपर में इसे पूछा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है what did the psychiatrist friend of Charley tell him when Charley told him about the third level at Grand Central Station. यानी कि जो Charley का मनोचिकित्सक मित्र था उसने उसे क्या बताया जब Charley ने उसे बताया कि तीस, आ, Grand Central Station के तीसरे तल के बारे में। 2022 ई एच क्वेश्चन पेपर में इसे पूछा है। तो आप यहीं से बनाइए, वहन कहाँ लिखा हुआ है इसमें, ये लिखा है। तो when Charley told him about the third level at Grand Central Station, इतना आपने लिख दिया वहन के साथ, तो के लिए आप कॉमा का प्रयोग करेंगे। उसके बाद सब्जेक्ट यहाँ से उठाइए, the psychiatrist friend of Charley, tell का हो जाएगा आपका टोल्ड हिम, और व्हाट से पूछा है तो दैट लगा दीजिए। तो क्या बताया था, it was a waking dream wish fulfilment, यह दिन में देखे जाने वाले स्वप्न की इच्छा का पूरे होने जैसा है।
कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपको एक ही महीने के अंदर। ये शॉर्ट कंप्लीट हुए। यहाँ आपका लॉन्ग का पहला क्वेश्चन है, what was the Third Level. यहाँ एल रह गया है साथियों, यानी कि तीसरा तल क्या था। How was it described by psychiatrist Sam, और इसे सैम के द्वारा कैसे वर्णित किया गया है या इसकी कैसे व्याख्या की गई है। तो आप आंसर लिखेंगे, the Third Level was an imagination of Charley, यानी कि तीसरा तल Charley की एकमात्र कल्पना थी। Because क्योंकि it was not present in reality, क्योंकि वास्तविकता में यह अस्तित्व में नहीं था। बट Charley क्लेम्ड, लेकिन Charley दावा करता है that it was present, कि यह उपस्थित था। अब आगे कहेंगे आप, अकॉर्डिंग टू Charley, Charley के अनुसार the Third Level was situated at Grand Central Station in New York. Charley के अनुसार तीसरा तल न्यूयॉर्क में ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर स्थित था। आगे आप लिखेंगे, Sam wrote in his letter to Charley, यानी कि सैम ने भी अपने पत्र में Charley को, Charley को लिखा दैट कि he had found the Third Level, कि उसने भी तीसरे तल को पा लिया है। And he had reached there, और वह वहाँ पहुँच चुका है। Sam was saying in his letter, और सैम अपने पत्र में कह रहा था दैट कि ही, यहाँ लिखना आप, he had been, he had been staying there since last two weeks, कि वह वहाँ पिछले दो सप्ताहों से ठहरा हुआ था। हैड बीन लिख लेना साथियों। एंड वॉचिंग वेरियस एक्टिविटीज, और वह वहाँ अलग-अलग क्रियाकलापों को देख रहा था। He invites Charley and his wife Lucia, Lucia, वह Charley और उसकी पत्नी लूसिया को आमंत्रित करता है। देयर माने वहाँ, वहाँ कहाँ आप लिख सकते हैं Galesburg में। सो वी कैन से, इसीलिए हम लोग कह सकते हैं दैट कि Sam was also a victim of worldly worried like Charley, इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो सैम है वह भी Charley की तरह सांसारिक चिंताओं का एक शिकार हो गया है। और आगे आप लिख देंगे इन दिस वे, इस प्रकार से it was described by psychiatrist Sam, इस प्रकार से जो मनोचिकित्सक सैम है उसके द्वारा इसे वर्णित किया गया है। आप चाहें तो साथियों इसका एक स्क्रीनशॉट लें।
और ये रहा इसका हिंदी वर्जन। तो कितनी मेहनत मैंने आप लोगों के लिए की है, बशर्ते आप वीडियो को एक बार कंप्लीट देखकर अपने साथियों के साथ हो सके तो शेयर करना, नहीं तो कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर ना पसंद आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है लॉन्ग का आपका, how did Charley reach to the third level? Charlie तीसरे तल पर कैसे पहुंचा? How was the Grand Central Station according to Charley extending and why? Charlie तीसरे तल पर कैसे पहुंचा? Charlie के अनुसार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन कैसे बढ़ रहा था और क्यों? तो आप इसका आंसर लिखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। वन नाइट, एक रात, Charley worked till late, till late लिख लेना, till late at the office, यानी एक रात को Charlie दफ्तर में देरी तक कार्य किया। He was in a hurry, वह जल्दी में था, to get back to his house, यानी अपने घर वापस जाने के लिए या पहुंचने के लिए। So he decided to take the subway from Grand Central, इसीलिए उसने ग्रैंड सेंट्रल से उपमार्ग को लेने का निश्चय किया। He went down the steps, वह सीढ़ियों से नीचे गया। And came to the first level, और वह पहले तल पर आ गया। स्टेप्स माने कदम भी आप कह सकते हैं, यानी कि वह कदमों से नीचे गया और पहले तल पर आ गया। Then he walked down to the second level, और तभी वह दूसरे तल पर गया। From where the suburban trains left, जहाँ से उपनगरीय ट्रेन छूटती थीं। He ducked into an arched doorway, और वह एक अर्धचक्राकार दरवाजे में प्रवेश किया। That headed to the subway, जो भू, आ, जो भूमिगत मार्ग था या उपमार्ग था उसकी ओर आगे ले जाता था। एंड गॉट लॉस्ट, और Charlie वहीं खो गया। Knowing that he was going wrong, यह जानते हुए कि वह गलत जा रहा था, he continued to walk down, उसने फिर भी नीचे चलते रहना जारी रखा। The tunnel turned left sharp, और जो सुरंग थी वह तेजी से बाईं ओर मुड़ी। And then taking a short flight of stairs, और तभी सीढ़ियों की एक छोटी सी उड़ान लेते हुए he came out on the third level of the Grand Central Station, यानी कि वह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे तल पर आ पहुंचा।
तो यह आपने पहले क्वेश्चन का आंसर लिखा हुआ कैसे पहुंचा था, तो आप यहाँ मेरे कहने पर स्टेयर्स के बाद ये लिख लेना, in this way he came out on the third level of the Grand Central Station. उसके बाद कैसे बढ़ रहा था, तो आप इसका आंसर लिखेंगे अकॉर्डिंग टू Charlie, Charlie के अनुसार the Grand Central Station was extending like a tree, यानी कि एक वृक्ष की तरह बढ़ रहा था। अब वही से क्वेश्चन पूछा है तो आप लिख देंगे यहाँ because, क्योंकि he was always dug new doorways and staircases, क्योंकि वह वहाँ हमेशा नए गलियारों और दरवाज़ों से टकराता था या सीढ़ियों से टकराता था। आप चाहें तो एक स्क्रीनशॉट लीजिए वीडियो को पॉज करके और ये लीजिए इसका हिंदी वर्जन साथियों। अगला क्वेश्चन है आपका, describe the third level as per Charley. Charlie के अनुसार तीसरे तल को वर्णित कीजिए। What did he do to make sure, और उसने आश्वस्त होने के लिए क्या किया, that he was in 1894, कि वह अठारह सौ चौरानवे में था। Why did he want to buy tickets, और वह टिकटें खरीदना क्यों चाहता था। 2023 ए बी क्वेश्चन पेपर में से पूछा गया है, वैसे भी बोर्ड की दृष्टि से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप आंसर लिखेंगे अकॉर्डिंग, आप चाहें तो एज पर Charlie भी लिख सकते हैं, दोनों का अर्थ एक ही है। अकॉर्डिंग टू Charlie या एज पर Charlie, यानी Charlie के अनुसार the rooms on the third level, यानी तीसरे तल पर कमरे, वर स्मॉलर, यानी अधिक छोटे थे, than those of the second level, यानी कि दूसरे तल की अपेक्षा। There were fewer ticket windows, वहाँ ना के बराबर या बहुत ही कम टिकट खिड़कियाँ थीं, एंड ट्रेन गेट्स, और बहुत ही कम ट्रेन गेट्स थे। The information booth in the centre was wood, यानी कि जो केंद्र में या मध्य में जो सूचना केंद्र था वह लकड़ी का बना हुआ था, एंड ओल्ड लुकिंग, और वह पुराना दिख रहा था। There were open flame gas lights, वहाँ ज्वालाओं की खुली हुई गैस लाइटें थीं, and brass spittoons on the floor, और फर्श पर पीतल का थूकदान था। इतना आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। उसके बाद आगे क्या कहता है, everyone at the station, यानी स्टेशन पर हर कोई वॉज ड्रेस्ड लाइक 1890, यानी कि स्टेशन पर लगभग हर कोई 1890 के दशक के कपड़े पहने हुए था। अब यह आपका पहला क्वेश्चन का आंसर हुआ कि Charlie के अनुसार तीसरे तल को आप वर्णित कीजिए, तो यह हमने कर दिया है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन उसने पूछा है कि उसने आश्वस्त होने के लिए क्या किया, तो आप लिखेंगे टू मेक श्योर, आश्वस्त होने के लिए, दैट कि ही वॉज इन 1894, 1894 कि वह अठारह सौ चौरानवे में था। तो क्या किया उसने, he glanced at the stack of the newspaper, उसने न्यूज़पेपर के ढेर के ऊपर दृष्टि डाली, The newspaper he had seen, यानी कि वह न्यूज न्यूज़पेपर यानी कि वह अखबार जिसे उसने देखा था, वॉज डेटेड 11 जून 1894, यानी इस पर 11 जून अठारह सौ चौरानवे डेट अंकित थी। He wanted to buy tickets to Galesburg, वह गैलिसबर्ग के लिए टिकटें चाहता था। ये पूछा ना क्यों चाहता था, बिकॉज क्योंकि ही हैड हर्ड, उसने सुना था, that it was a very peaceful place, कि यह बहुत ही शांतिपूर्ण स्थान था। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लें मेरे प्यारे साथियों, काफ़ी इजी तरीके से मैंने आपके लिए भरसक प्रयास किया है और सटीक आंसर हैं। ये रहा इसका हिंदी वर्जन। अगला क्वेश्चन है, who was Sam Weiner, Sam Weiner कौन था? वेयर वॉज ही डिसअपियर्ड, वह कहाँ गायब हो गया था? What did he write in his letter to Charley, और उसने Charlie के लिए अपने पत्र में क्या लिखा? तीन क्वेश्चंस को आप शॉर्ट की तरह यहाँ तैयार कर सकते हैं और यही एक लॉन्ग है आपका, 2023 में ये पूछा गया है। तो इस चैप्टर से एक क्वेश्चन जरूर आपका फंसेगा। तो आंसर होगा Sam Weiner was a psychiatrist friend of Charley. उसने पूछा था ना कि सैम विनर कौन था, तो आप लिखेंगे सैम विनर Charlie का एक मनोचिकित्सक मित्र था। अब उस दूसरा क्वेश्चन था वह कहाँ गायब हो गया था, तो आप लिखेंगे वंस, एक बार, ही सडनली डिसअपियर्ड, वह अचानक से गायब हो गया। ही वॉज लिख लेना, he was suddenly disappeared, once he was, was लिख लेना, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। और Charlie सस्पेक्टेड, और Charlie को संदेह था, that he had also reached the third level of Grand Central Station, और Charlie को एक प्रकार का संदेह था कि वह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे तल पर पहुँच चुका है। And Sam's letter to Charley proves that Sam had found and reached to the third level, और जो सैम का पत्र था Charlie के लिए, उसने इस बात को सिद्ध करता है कि Charlie, यहाँ प्रूव्ड ही लिखना, proved that Sam had found, कि Charlie ने, वो सॉरी सैम ने तीसरे तल को पा लिया है, and reached to the third level, और वह तीसरे तल पर पहुँच गया है। अब उसने अपने पत्र में क्या लिखा था, तो आप लिखेंगे he wrote in his letter to Charley, उसने Charlie को अपने पत्र में लिखा दैट कि he had been staying there in Galesburg since last two weeks, कि वह पिछले दो सप्ताहों से गैलिसबर्ग में ठहरा हुआ है, and watching various activity there, और वहाँ वह अलग-अलग क्रियाकलापों को देख रहा है। He invited both Charley and his wife Lucia, यानी कि उसने Charlie और उसकी पत्नी लूसिया को वहाँ दोनों को आमंत्रित किया, and motivated them to continue their search of the third level, और उसने उन्हें तीसरे तल की तलाश करने के लिए जारी रखने को प्रोत्साहित किया।
So we can say, इस प्रकार या इसीलिए हम लोग कह सकते हैं that Sam was also a victim of worldly worried like Charley. इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि सैम भी Charlie की तरह सांसारिक चिंताओं का एक शिकार हो गया है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला क्वेश्चन है आपका, do you think that the Third Level was a medium of escape for Charley, why? क्या आप सोचते हैं कि तीसरा तल Charlie के लिए बचने का एक माध्यम था और क्यों? तो आप आंसर लिखेंगे, देखिए हेल्पिंग वर्ब से पूछा है आपसे, तो आप आंसर यस या नो में ही लिखेंगे, तो हम लिखेंगे यस, हाँ। और यहाँ प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो आपको थिंक का थिंक ही रखेंगे क्योंकि प्लूरल सब्जेक्ट है, और यू आप लिख नहीं सकते हैं क्योंकि एग्जामिनर से थोड़ी आप क्वेश्चन पूछेंगे, तो अपने लिए यू को बी में रखेंगे, ठीक है। तो यस, हाँ, we think, हम लोग सोचते हैं, और यहाँ क्वेश्चन से पूरा लिख दीजिए that the Third Level was a medium of escape for Charley. इतना आपने क्वेश्चन से ही नोट डाउन किया। Life in modern world is full of insecurity, यानी कि आधुनिक संसार में जीवन असुरक्षा से भरा हुआ है, फियर भय से भरा हुआ है, वार युद्ध से भरा हुआ है, वरी चिंता से भरा हुआ है, एंड स्ट्रेस और तनाव से भरा हुआ है। Man has to face them all the time, यानी कि मनुष्य पूरे समय इन्हीं का सामना करता है। So he wanted to escape into a blissful world, इसीलिए Charlie अपने एक इच्छा अनुसार संसार में बचने के लिए जाना चाहता था। When he imagined the Third Level, जब उसने तीसरे तल के बारे में कल्पना की, he found it is peaceful and pleasant, तो उसने इस संसार को शांतिपूर्ण और सुखद पाया। He found उसने पाया दैट कि it is peaceful and pleasant, कि यह जो संसार है वह शांतिपूर्ण और सुखद है। He felt happy in that period of time, और जब वह सोच रहा था उसने उस, अ, पीरियड ऑफ टाइम में अपने आनंद या सुख को महसूस किया। सो it proved, इसीलिए यह साबित करता है that the Third Level a medium of escape for Charley, कि यह तीसरा तल Charlie के लिए एक बचने का माध्यम था। Third Level वॉज रहेगा यहाँ, that the Third Level was a medium of escape for Charley. तो Third Level के बाद आप वॉज लिख लेंगे यहाँ। अगला क्वेश्चन देखिए, ये अब यहाँ से जो क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं ये आपके बोर्ड एग्जाम 2023 में अभी रिसेंटली आए हैं वे हैं। तो write about the outcome of Charley quest of quest for the Third Level at Grand Central Station, यानी कि Grand Central Station के तीसरे तल के लिए Charlie की खोज के परिणाम के बारे में लिखिए। आउटकम मान होता है साथियों रिजल्ट यानी कि परिणाम। तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं।
The outcome of Charley's quest for the Third Level at Grand Central Station is a realization of the futility of trying to escape for reality. यानी कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का तीसरा तल है उसके लिए Charley के जो खोज है वह उसके जो वास्तविकता है उस वास्तविकता से बचने का एक निरर्थक रियलाइजेशन है। Charley learns that happiness and contentment come from living in the present moment. यानी कि Charley इस बात को सीखता है कि खुशी और संतोष यानी कि प्रेजेंट जो मोमेंट है, आधुनिक जो मोमेंट है, जो क्षण है, उसमें रहकर ही आते हैं। And accepting one's life as it is, और वह स्वीकार भी करना चाहिए कि जीवन जैसा है। The story serves as cautionary tale, यानी कि यह जो कहानी है वह सर्व्स करती है एज कॉजनरी टेल, यानी कि एक सावधानी पूर्वक कहानी को, against the dangers of escapism, यानी कि बचाव के जो खतरे हैं उनके विपरीत। And the power of imagination to distort reality, और जो सोचने की कल्पना है वह रियलिटी को डिसॉर्ट करती है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लीजिए। और अगला क्वेश्चन है आपका, what do you infer from Sam's letter to Charley in the story the Third Level. यह 2023 में पूछा है आपका। इसमें कह रहा है तीसरे तल की कहानी में Charley को लिखे सैम के पत्र से आप क्या समझते हैं। तो इसके लिए आप आंसर लिखेंगे साथियों, ये रहा आपका आंसर। The letter was addressed, एक मिनट रुकिए, यही है आपका आंसर। तो आप इसका आंसर लिखेंगे the letter was addressed to Charley, यानी कि जो पत्र है Charley को जो संबंधित था या Charley को संबंधित किया गया था, but mailed to his grandfather in Galesburg Illinois, लेकिन इसे Galesburg Illinois में उसके दादा को भेजा गया था। It was mailed in 1894, और इसे अठारह सौ चौरानवे में मेल किया गया था, यानी डाक के द्वारा भेजा गया था। And now appears in his grandfather's collection, लेकिन अब यह कहता है और यह और अब यह उसके दादा के संग्रह में उपलब्ध है। The letter was suddenly found among the first day covers, अब वह कहता है कि यह पत्र पहले दिन के जो कवर के बीच अचानक से पाया गया। और कहते हैं where it had never been seen earlier, यानी कि जहाँ, जहाँ इसे, जहाँ इसे पहले कभी नहीं देखा गया था, जहाँ इसे पहले कभी नहीं देखा गया था। Moreover the contents of the letter are exactly what Charley thought about Galesburg of eighteen nineteens. और ये कहते हैं यहाँ कि इसके अलावा, मोर एवर मान होता है इसके अलावा, पत्र की विषय वस्तु बिल्कुल वैसी ही है जैसी Charley ने 1890 के दशक में गैलिसबर्ग के बारे में सोची थी। आगे कहते हैं Sam's letter to Charley is a mystery that blends together the worlds of reality and fantasy and thus needs further exploring. और ये आगे कहते हैं कि सैम का Charley को लिखा पत्र एक रहस्य है जो वास्तविकता और कल्पना की दुनिया को एक साथ जोड़ता है। और कहते हैं और इस प्रकार इसे और अधिक अन्वेषण की आवश्यकता है। इस पत्र को दो दृष्टिकोणों से देखा जा सकता है। अब कौन-कौन से? There are two perspective from which one can look at the letter. यानी कि यह जो पत्र है इस पत्र को दो दृष्टिकोणों से देखा जा सकता है। एक स्तर पर यह साबित होता है, क्या साबित होता है? At one level it proves that Sam has reached Galesburg of eighteen ninety, nineteen eighty four. एक तरफ तो यह साबित करता है कि जो 1894 होगा शायद इसमें 1894 होगा आपका, ये गलत लिख गया है यहाँ, मिसप्रिंट है तो सही करेंगे एक बार मेरे प्यारे साथियों, 1894, ठीक है, अठारह सौ चौरानवे में। यानी कि एक बार तो एक तरफ तो यह पत्र यह सिद्ध करता है कि अठारह सौ चौरानवे में जो गैलिसबर्ग है वहाँ सैम पहुँच चुका है। हाउएवर फिर भी if we look at a deeper level, फिर भी हम इसे गहरे स्तर पर देखते हैं, we can infer that the letter is just another instance of his hallucination और ड्रीम्स ऑफ एस्केपिज्म। अब ये कहते हैं कि एक स्तर पर यह साबित होता है कि सैम अठारह सौ चौरानवे के गैलिसबर्ग तक पहुंच गया है। हालांकि अगर हम गहरे स्तर पर देखें तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि इस पत्र यानी कि पत्र जो है उसके मतिभ्रम या पलायनवाद के सपनों का एक उदाहरण है। यानी कि यह क्या है, एक उदाहरण है। और कहते हैं it is possible, यह संभव है, that while Charley was looking at the old first cover letter, और यह कहते हैं कि यह संभव है कि जब Charley अपने पुराने प्रथम कवर पत्र को देख रहा था, He was carried away to a different world. तो वह कहते हैं कि वह एक अलग दुनिया में ले गया या ले जाया गया था, यानी कि Charley को एक अलग दुनिया में ले जाया गया था। Where the letter was sent to Charley by Sam, जहाँ सैम के द्वारा Charley को एक पत्र भेजा गया था। The letter reflects Sam's under, understated urge that forces him to keep looking for the Third Level. और यह कहते हैं कि यह पत्र सैम के अविचल आग्रह को दर्शाता है जो उसे तीसरे स्तर की तलाश जारी रखने के लिए मजबूर करता है। आप चाहें तो साथियों इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देखते हैं इस चैप्टर का आपका अंतिम लॉन्ग क्वेश्चन। और यह अंतिम लॉन्ग क्वेश्चन है, when and how did Charley find Sam's letter, यानी कब और कैसे Charley ने सैम के पत्र को प्राप्त किया। 2023 में इसे पूछा है, तो आप आंसर लिखेंगे the way Charley came across Sam's letter, यानी जिस प्रकार से Charley सैम के जो पत्र है उसके अकॉर्डिंग कैम अक्रॉस आया, वॉज सराउंडेड इन मिस्ट्री, यानी जो रहस्य है उसके इर्द गिर्द। Among his oldest first day covers, यानी उसके सबसे पुराने जो प्रथम दिन के कवर थे, ही फाउंड एन एनवलप, तो उसने एक लिफाफे को पाया। The envelope containing the letter bore the address, यानी कि जो एनवलप था उसमें जो कंटेनिंग लेटर था, जो पत्र रखा हुआ था, वह एक एड्रेस, जो एक एड्रेस था, जो पता था, उसे सहन करता था। ऑफ his grandfather, यानी कि उसके दादाजी के, किसके, Charley के। It was written on July 18, 1894, यानी कि इस पत्र को 18 जुलाई अठारह सौ चौरानवे को लिखा गया था। The post mark showed the picture of president Garfield, और जो पोस्ट मार्क था, जो डाक की मोहर थी, जो प्रेसिडेंट गैरीफील्ड था, प्रेसिडेंट आप लिख लेना, प्रेसिडेंट ही रहेगा, ये गलत हुआ है यहाँ, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट गारफोल्ड, यानी कि उसकी तस्वीर उस पर छपी हुई थी। Generally the first day covers have blank papers, यानी कि आमतौर पर जो फर्स्ट डे कवर होते थे वह उसके अंदर का जो कागज़ होता था वह खाली होता था। इन देम, यानी कि उनके अंदर। But this one contained a letter, लेकिन यह जो फर्स्ट डे कवर था इसमें एक पत्र रखा हुआ था।
The letter was addressed to Charley, और इस पत्र को Charley के लिए संबोधित किया गया था। In the letter Sam had informed Charley, इस पत्र में Charley ने वो सॉरी सैम ने Charley को सूचित किया था that he was living on the Third Level, कि वह तीसरे तल पर रह रहा था। He had also told Charley and his wife to keep looking for the Third Level, यानी उसने Charley और उसकी पत्नी को दोनों को Third Level की तलाश जारी रखने के लिए कहा। Charley, the letter was a product of Charlie's clearly यानी कि स्पष्ट रूप से, क्लियरली यानी स्पष्ट रूप से, the letter was a product यानी कि यह एक प्रोडक्ट था फॉर Charlie's इमेजिनेशन यानी Charley की कल्पना के लिए। तो आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथियों। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के सभी शॉर्ट एवं लॉन्ग क्वेश्चंस के साथ। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएं। Thanks for watching.